एक लड़का जो पढ़ाई छोड़कर अदर activities में इन्वॉल्व है, चंदू नहीं मुरली, वो भी 1950s में, जब देसी माँ बाप के लिए पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं होता। तो बस एक गरीब घर से आने के बाद मुरली के ऊपर गांव के दूसरे बच्चे उसके ओलंपिक मेडलिस्ट बनने के सपने पर हंसते थे। बट चंदू इज चैंपियन, ऐसा मैं नहीं, गांव के लोग कहते हैं उसको। मुरली का बड़ा भाई कहता है पहलवानी सीख लो भाई, बहुत स्कोप है। And he does that. Scope तो जिंदगी उसे देती है। पहलवानी में जब वो गांव के लाला मतलब किसी बड़े आदमी के बेटे को हराता है तो उसे कुत्तों की तरह भगाते हैं और भागते भागते भाग सिमरन भाग वाली हाल में उसे कर्नल हाथ देता है, जिससे उसे ट्रेन मिल जाती है। कर्नल उसे कहता है गोल्ड मेडलिस्ट बनने के लिए आर्मी में भर्ती होना होगा, बहुत स्कोप है। फिर आर्मी में सेलेक्ट हो जाने के बाद भी वहां उसके कॉलीग्स उसके ड्रीम्स का मजाक उड़ाते हैं। अब पहलवान मुरली अपनी पहलवानी दिखाने लगता है। उसके आर्मी के सीनियर उसे देख लेते हैं, जिससे उसकी पहलवानी की पनिशमेंट मिलती है और उसके सीनियर उसे आर्मी के लिए अनफिट बोल देते हैं बिना इसके पीछे के रीजन जाने। बट रीजन पता चलते ही वो कहते हैं तू कल सुबह छह बजे टाइगर के जिम में मिल। जिम में टाइगर मुरली से कहता है बॉक्सिंग कर ले, ओलंपिक्स में जाने का स्कोप है। फिर क्या, अपना मुरली लग जाता है बॉक्सिंग में पहलवानी छोड़ करके एंड सबको ढेर कर देता है। जापान में होने वाली वर्ल्ड मिलिट्री बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हिस्सा ले लेता है। सेमीफाइनल्स में वंडर बॉय बनता है। हॉट टीवी इंटरव्यू देने चला जाता है। वहां की जर्नलिस्ट पर उसका दिल भी आ जाता है। पहली बार दुनिया देखी थी बाहर की, तो ऐसा होना तो जायज ही है। बट फाइनल में उगांडन हाथी से हारने के बाद मुरली रियलाइजेस कि भारी मिस्टेक हो गया। बट दो दिन तक बेहोश रहता है वो और इवन सिल्वर मेडल। 1965 में उसकी पोस्टिंग कश्मीर में होती है। अपने कोच टाइगर और कर्नल के साथ भी वो वहां था। पाकिस्तानी आर्मी अटैक कर देती है, जिसमें अनफॉर्चुनेटली उसके दोस्त कर्नल की डेथ हो जाती है। The one and only friend he had is gone. बंदा अंदर से टूट जाता है, साथ ही उसे नौ गोलियां लगती है, जिसमें से एक तो हमेशा के लिए उसके बॉडी में फंस जाती है। दो साल बाद उसे बेटर इलाज के लिए नए हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाता है, जहां वो अपनी सारे पैसे लॉटरी पर लगा देता है और सुसाइड करने की कोशिश करता है। बट भगवान कहते हैं ऐसे कैसे, और वो लॉटरी भी जीत जाता है और सुसाइड अटेम्प्ट भी उसकी फेल हो जाती है। और वो टाइगर के साथ अपने पहले उस्ताद दारा सिंह की कुश्ती देखने के लिए जाता है और टाइगर उसे फिर से इंस्पायर करते हैं ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल का सपना पूरा करने के लिए। मुरली फाइटर था, फाइटर। वो स्विमिंग पूल में ओलंपिक्स का वर्ल्ड रिकॉर्ड को टच कर देता है। 1972 में इंडिया की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक ना होने के कारण पहले तो उसे ओलंपिक कमेटी पैरालंपिक्स में जाने से रिजेक्ट कर देती है, बट लेटर उनका मन बदल जाता है, शायद कार्तिक आर्यन की स्टाइल में मुरली का स्पीच सुन करके। बट बट रीजंस जो भी हो उसकी सिलेक्शन हो जाती है एंड म्यूनिक के समर ओलंपिक्स में पैलेस्टीनियन टेररिस्ट अटैक करते हैं। इसी कारण से पैरालंपिक्स को दूसरे सिटी में शिफ्ट कर दिया जाता है। फ्री स्टाइल 50 मीटर स्विमिंग में इंडिया को रिप्रेजेंट करते हुए मुरली गोल्ड जीत जाते हैं and finally he makes our country and our nation proud. 50 years later 2017 में ये स्टोरी पहले पुलिस वाले को मुरली सुनाते हैं, क्योंकि उनके गांव में भी अभी भी अच्छी सड़क नहीं है। उनका मानना था कि अर्जुन अवार्ड जीतने से अच्छी सड़क भी बन जाएगी, बट गेम्स के रिकॉर्ड सही से मेंटेन ना होने के कारण उनकी अचीवमेंट्स सिर्फ आर्मी फाइल्स के अंदर थी। पुलिस ये बात जर्नलिस्ट को और जर्नलिस्ट जब ये बात आर्मी से कंफर्मेशन करवाती है तो डायरेक्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से उन्हें अर्जुन अवार्ड नहीं पद्मश्री अवार्ड मिल जाता है। अपनी मेहनत का इनाम तो देश ने उन्हें 40 साल बाद दिया, और तुम एक्सपेक्ट करते हो कि दो हफ़्ते पढ़ाई करके तुम जेईई मेंस क्लियर कर लोगे। हाँ खैर सभी चीजें लक के ऊपर डिपेंडेंट है, कुछ को जल्दी मिल जाते हैं, कुछ को लेट मिल जाती है, सबकी अपनी अपनी जर्नी होती है। तो यार बस आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो good bye, keep loving Indian events, tata.